बैंक, मॉल या किसी भी सार्वजनिक संस्थान के लिए पार्किंग जोन का होना अनिवार्य है, लेकिन छपरा शहर में निजी बैंक इस नियम की धड़ल्ले से धज्जियाँ उड़ा रहे हैं। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि इन बैंकों के पास अपना कोई भी पार्किंग प्लेस नहीं है और इस बैंक के कर्मचारी हो या आने जाने वाले कस्टमर हो, मजबूरी है कि वे लोग सड़क किनारे फुटपाथ पर ही अपने वाहन को खड़ी करते हैं, जिसके कारण प्रायः शहर में जाम देखने की समस्या उत्पन्न होती है। बता दें कि जिला प्रशासन के द्वारा फुटपाथी दुकानदारों पर लगातार नोटिस के बाद जुर्माना और अतिक्रमण हटाया जा रहा है। वहीं ये निजी बैंक शहर के फुटपाथ को पूरी तरह अतिक्रमित कर रखे हैं, जैसा कि इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि सड़क के फुटपाथ से लेकर सड़क तक दर्जनों वाहन एक साथ खड़े हुए हैं। वहीं अगर कोई ग्राहक कार से पहुंचता है तो दो तीन ग्राहक लगने के बाद सड़क पर भी जाम की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। यह स्थिति छपरा शहर के काशी बाजार स्थित निजी बैंक के ही नहीं बल्कि साहेबगंज स्थित निजी बैंक के भी है, जैसा कि इस वीडियो में आप साहेबगंज के समीप निजी बैंक का देख रहे हैं, जहां पे सड़कों पर ही बेतरतीब वाहन खड़े हैं। ऐसी स्थिति में जहां फुटपाथी दुकानदारों पर जुर्माना लगाया जा रहा है, वही निजी बैंक सीधे फुटपाथ को कवर कर धड़ल्ले से नियमों की धज्जियां उड़ा रहे हैं, जिसके कारण प्रायः जाम लगती रहती है। वहीं प्रशासन इस तरफ अभी तक मौन है। रिपोर्ट Hulchal News 24 छपरा।